किसान भाइयों नमस्कार, मैं सतीश आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, आज मैंने इस खेत की निराई करवा दी है। आपसे कहेंगे कि एक बार निराई करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको यहाँ पर बता दें, जैसे मान लिया आप किसी की खरपतवार नाशी को डाला तो खरपतवार नाशी से क्या होता है कि पूरा पौधा ख़त्म, भले ख़त्म हो जाए लेकिन पौधा वो उसी खेत में पड़ा रहता है और उसी खेत में पड़े रहने पर कुछ टाइम के बाद देखते हैं कि पौधा फिर से निकलना चालू होता है। बहुत से खरपतवार ऐसे हैं जैसे यहाँ पर आपको दिखा देते हैं कि ये मेरे खेत में मोथा बहुत था तो ये जड़ सहित पूरा निकल आया है, तो अब ये गांठ सहित निकल आया है तो दोबारा जो है इसमें नहीं होगा। और अगर हम केवल खरपतवार नाशी डाला था लेकिन अगर काम वो कर जाता तब भी हमें इसको निकालना पड़ता है, यानी निराई तो एक बार हमें करनी पड़ती। और अगर आप निराई करते हैं तो दोस्तों इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, इसलिए मैं तो एक सलाह दूंगा कि आप एक बार निराई ज़रूर कर दीजिए। देखिए निराई करने के फ़ायदे क्या होते हैं आपको बता दें। जैसे आप पाटा लगाते हैं, जैसे इस टाइम पर जब पानी भरा है पाटा लगाते हैं तो पाटा लगाने पर भी क्या होता है कि पौधा जो है हिल जाता है। हिल जाने पर जड़ का भाग थोड़ा हिलता है, जिससे पौधे में वायु संचार काफ़ी अच्छे से होता है और पौधे में जो ताव है वो काफ़ी अच्छे से होता है। तो ये एक निराई का काम आपको 30 से 35 दिन की जब धान हो तो इस टाइम तक आपको ज़रूर करवा देना चाहिए। खरपतवार नाशी डालने के बाद आपको एक बार निराई ज़रूर करनी है। अगर आप निराई कर देते हैं तो इसके बेनिफिट आपको मिलेंगे। जैसे आप पाटा लगाते हैं, पाटा लगाने की जगह पर निराई करेंगे तब भी पूरे पौधे खेत के हिल जाते हैं। और जब पौधे हिल जाएंगे तो मैंने पहले ही बताया है कि वो वायु संचार होता है, जड़ों तक जो है अच्छे से हवा जाने लगती है, जिससे फुटाव जो है, जैसे आपके खेत में फुटाव नहीं हुआ है, मिट्टी आदि टाइट है तो फुटाव होना चालू हो जाता। तो एक तो खरपतवार आसानी से आप कंट्रोल कर पाएंगे, दूसरे जो है अच्छी तरह से फुटाव भी होगा। तो ये सब बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं। तो इसलिए दोस्तों आप एक बार अपने खेत में निराई ज़रूर करें। थोड़ा खर्चा ज़रूर आता है लेकिन उसका बेनिफिट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि पुराने टाइम की बात देखी जाए तो उस टाइम पर किसान भाई निराई ज़रूर करते थे, खरपतवार सी नहीं डालते थे, केवल निराई करते थे। और निराई करने के बाद आप देखते थे कि कितनी बेहतरीन फसल चलती थी। हालांकि हम बात करें यहाँ पर फुटाव की, तो फुटाव काफ़ी बेहतर हुआ है, फुटाव में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने निराई इसलिए करवा दी, खरपतवार भी दूर हो जाएंगे और वायु संचार अच्छे से होगा, जिससे पौधे जो मिट्टी से उर्वरा लेते हैं वो आसानी से लेना चालू कर देंगे और पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ और विकास करना चालू करेगा। तो इसलिए दोस्तों एक बार निराई ज़रूर कीजिए और फिर रिजल्ट देखिए उसके। आप कमेंट में भी बताइए अगर आप निराई करते हैं तो उसका क्या बेनिफिट मिलता है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।